आप देख रहे हैं India Public Khabar और मैं हूं अर्जिता। बदलते लाइफस्टाइल के साथ सब कुछ बदलता जा रहा है। भागदौड़ भरी जिंदगी के बीच हम अपनी संस्कृति और परंपराओं को भूलते जा रहे हैं, लेकिन आज भी कई लोग हैं जो अपनी परंपराओं को जिंदा रखने में कोई कमी नहीं छोड़ रहे। कुछ ऐसा ही संकल्प लिया है जम्मू Kashmir की रहने वाली कॉलेज छात्रा Asma Bhat ने, जो Kashmir के ट्रेडिशनल फूड को फेमस करने के लिए मिशन पर निकल पड़ी हैं। अमर सिंह कॉलेज श्रीनगर में ग्रेजुएशन फर्स्ट ईयर की छात्रा Asma Bhat ने Kashmir के पारंपरिक व्यंजन को सहेजने के लिए एक बड़ी पहल शुरू की है। Kashmir के पारंपरिक व्यंजनों में केक, रोटे, अचार, मकई की रोटी, नमकीन चाय जिसे noon chai के रूप में भी जाना जाता है, सूखे मेवे के साथ दूध से बना मीठा कद्दू और केहवा शामिल है। युवा उद्यमी Asma Bhat Kashmir के सांस्कृतिक और पारंपरिक खाद्य पदार्थों को संरक्षित करने के लिए प्रयास कर रही हैं। अस्मा ने एक सोशल मीडिया हैंडल भी बनाया है जिसके माध्यम से वो ऑनलाइन ऑर्डर लेती हैं। अस्मा ने बताया कि पहले इन व्यंजनों को लोग घर में आसानी से बना लेते थे और इसे तैयार करने में भी सक्षम थे, लेकिन बदलते लाइफस्टाइल के साथ अब स्थिति काफी बदल गई है। आधुनिकीकरण और वेस्टर्न कल्चर के विस्तार के साथ काफी कुछ बदल गया। Asma Bhat जैसे स्टूडेंट्स आज की युवा पीढ़ी के लिए उदाहरण है कि किस तरह आधुनिकीकरण की चकाचौंध में भी अपनी परंपराओं और संस्कृति को सहेज कर रखा जाए।
मेरा तीसरी बार यहाँ पे इवेंट हो रहा है, एग्जीबिशन तीसरी बार ही हो रहा है। बेसिकली मेरा मेन चीज़ जो है, जिस चीज़ से मुझे पहचाना जाता है वो केहवा है और मेरा केहवा बहुत ही स्पेशल माना जाता है। इवन कि मैं खुद केहवा बनाती हूँ, बहुत मेहनत लगी है सीखने में। बचपन से मुझे कुकिंग का बड़ा शौक़ था। मैं केहवा देती हूँ और केहवा मैं सर्व करती हूँ विद रोट। जो रोट कोई नहीं, किसी को नहीं पता है कि रोट होता क्या है, तो मैं रोट के साथ सर्व करती हूँ और उसको जो है मैं ऊपर से हनी से डेकोरेट करती हूँ।
इस खास खबर में फिलहाल इतना ही। देश और दुनिया की बाकी तमाम खबरों के लिए सब्सक्राइब करें India Public Khabar के यूट्यूब चैनल को। वीडियो को लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें।